हेलो गाइज, आज के इस लेक्चर में डिटेल्स में डिस्कस करेंगे Procedure of opening tender. तो टेंडर ओपनिंग करने का क्या-क्या प्रोसीजर हो सकता है टेंडर में, कॉन्ट्रैक्ट एंड अकाउंट्स सब्जेक्ट में जब हम लोग टेंडर पढ़ते हैं तो ये सब टर्म्स बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है। कॉन्ट्रैक्टर की बात हो या फिर टेंडर की बात हो तो Procedure of opening tender ये बहुत इम्पोर्टेंट होता है। तो किसी भी डिपार्टमेंट के लिए या फिर किसी भी कॉन्ट्रैक्टर के लिए Procedure of opening tender कैसे होना चाहिए, क्या प्रोसेस होना चाहिए opening tender के लिए, तो उसके बारे में डिटेल्स में इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आपको बता दें कि जब कोई भी टेंडर ओपनिंग किया जाता है तो उसका डेट होता है, इसका टाइम होता है, उसका लिमिटेशन होता है, पूरा इंस्ट्रक्शन के साथ दिया जाता है कि हाँ ये क्राइटेरिया आपको फॉलो करना है कॉन्ट्रैक्टर को, डिपार्टमेंट ये क्राइटेरिया फॉलो करके टेंडर इनवाइट किया, तो ये सब टेंडर ओपनिंग करने का प्रोसीजर है। तो देखते हैं अब हम लोग लैंग्वेज में कि क्या-क्या होता है Procedure of opening tender. In case of government organisation the tender are opened on the date and time mentioned in tender notice. क्या कहता है कि in case of government organisation, अगर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है तो the tender are opened on the date and time mentioned in tender notice. तो जब Tender notice निकाला जाता है, ओपन किया जाता है, Tender notice इनवाइट किया जाता है टेंडर के लिए किसी भी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, तो उसमें क्या होता है कि डेट एंड टाइम मेंशन किया जाता है Tender notice में कि हाँ आपको ओपनिंग डेट इतना है और क्लोजिंग डेट इतना है। सपोज आज के डेट में ओपनिंग हुआ है तो 10 से 15 दिन के बाद का क्लोजिंग डेट रहेगा अप्लाई करने का। तो ये सब opening tender में, टेंडर का जब ओपनिंग होता है तो उसमें मेंशन होना चाहिए Tender notice में। तो आप देखते होंगे कि जो हम लोग फॉर्मेट जब बनाए थे, ड्राफ्टिंग किए थे Tender notice का, तो उसमें से आपने अगर वो लेक्चर नहीं देखा है तो लिंक आइकॉन पे दिया जाएगा, आप देख सकते हैं। तो उसमें से क्या होता था कि जब लास्ट में हम लोग फॉर्मेट के नीचे में बनाते तो यहाँ पर opening date and last date दोनों सब मेंशन करते थे उसमें जब ड्राफ्टिंग करते थे टेंडर का। तो उसी टाइप से यहाँ पर Procedure of opening tender में है। In case of government organisation the tender are opened on the date and time mentioned in tender notice. तो जब Tender notice इनवाइट किया जाता है तो उसमें डेट एंड टाइम दोनों मेंशन किया जाता है। तो नेक्स्ट पॉइंट है कॉन्ट्रैक्टर और his representative will be present during the opening of tender. तो क्या कहता है next point, point number 2, contractor और his representative will be present during the opening of tender. तो कॉन्ट्रैक्टर और उसका रिप्रेजेंटेटिव प्रेजेंट करेगा during the opening of tender, जब टेंडर ओपनिंग होगा, ओपनिंग के दौरान कॉन्ट्रैक्टर और उसका रिप्रेजेंटेटिव उसका ओपनिंग करेगा टेंडर का। तो नेक्स्ट पॉइंट है, the name of the tender and the total amount quoted by him is read aloud so that the others will know who is the lowest. तो जब Tender notice इनवाइट किया जाता है तो जो भी कॉन्ट्रैक्टर अप्लाई किया जाता है, अप्लाई करता है, Tender notice जब इनवाइट किया जाता है तो टेंडर लेने के लिए, वर्क एग्जीक्यूशन करने के लिए तो सबसे लोवेस्ट देखा जाता है। तो जो लोवेस्ट रहता है, लोवेस्ट अमाउंट रहता है, प्राइस रहता है, amount quoted by him is read aloud, तो उसी के बेसिस पे, उसी का जो अमाउंट रहता है उसी के बेसिस पे टेंडर क्या करता है, ओपन कर दिया था और नोटिस इनवाइट किया था उसी का अमाउंट पे। तो ये सब Procedure of opening tender है। तो उम्मीद है आपको ये लेक्चर समझ में आ गया होगा। और, और भी बहुत सारे लेक्चर हमने डिस्कस कर दिया है, तो आपने अभी तक नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में भी जा कर के देख सकते हैं या फिर लिंक आइकॉन पे दिया जाएगा, आप आसानी से जा कर के देख सकते हो। तो आज के लेक्चर में इतना ही, फिर नेक्स्ट लेक्चर में न्यू टॉपिक के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।